नमस्कार स्टूडेंट, आज की जो मैं वीडियो में लेकर के आया हूँ ये IC के ऊपर है। जैसा कि आपने देखा था कि मैंने पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि IC का काम करने का तरीका क्या है, IC कैसे वर्किंग करती है, IC को कैसे पहचाना जाता है। तो बहुत सारे स्टूडेंट ने कमेंट किया है कि सर मुझे IC के बारे में थोड़ा सा और इन्फॉर्मेशन दीजिए ताकि हम इन सब चीज़ों के बारे में अच्छा सीख सकें। आप ही लोग जब कमेंट करते हैं तो हमको भी बड़ा खुशी होता है कि चलिए ठीक है, आप लोग जो देख रहे हैं, जो सीख रहे हैं, समझ रहे हैं, अच्छा लग रहा है और उसके साथ में एक अच्छा पॉजिटिव कमेंट करते हैं। तो हमारा दोस्तों जो आज का टॉपिक होने वाला है ये IC के ऊपर है कि IC को पहचानने का तरीका क्या है। मतलब हमारे पास जो मोबाइल फ़ोन की जो पीसीबी लगी होती है, इस पीसीबी के अंदर हम लोग IC को पहचानते कैसे हैं, IC को पहचानने का तरीका क्या होता है। तो दोस्तों मेरा नाम RAGHVENDRA और मैं E-Tech Institute Kanpur से बात कर रहा हूं, जहां पर आपको मोबाइल फ़ोन है, laptop है, इस तरीके से टेक्निकली रिपेयरिंग के कोर्स आपको सिखाए जाते हैं। यहां पर हम लोग बेसिक लेवल से लेकर के एडवांस लेवल तक की कंप्लीट ट्रेनिंग देते हैं। पूरा हार्डवेयर है, पूरा सॉफ्टवेयर है, MMC, OC repairing, chip level, advance से लेकर के आपको सर्किट सप्लाई से लेकर सभी चीज़ों के बारे में बनाना आपको सिखाया जाता है। और इस कोर्स को हम लोग ज़्यादातर प्रैक्टिकली वे में ही सिखाते हैं ताकि हमारे पास जो कम पढ़ा लिखा लड़का है तो वो भी अच्छे से सीख जाए और जो पढ़ा लिखा लड़का है तो उसको भी समझने में कोई प्रॉब्लम ना आए और अच्छे से काम कर सकें। और ये काम ऐसा है कि अगर आप प्रैक्टिकल तरीके से सीखते हैं तभी आप सक्सेसफुली हो सकते हैं, नहीं तो कोई फ़ायदा नहीं है। क्योंकि थ्योरेटिकल तो आप यूट्यूब में भी देख सकते हैं, कहीं कॉपी किताब में भी देख सकते हैं, बोर्नियो सिमेटिक से भी देख सकते हैं, लेकिन मेन रहता है कि वो सारी चीज़ें हमको कभी ज़िंदगी में सिखाती नहीं है। सिखाते जो है वो हमारे एक एक्सपर्ट ट्रेनर ही हैं जो हमको सिखाते हैं। तो चलिए हम लोग अपनी वीडियो में आगे चलते हैं और हम आपको बताते हैं कि किस तरीके से हमारे पास जो भी मोबाइल फ़ोन आते हैं उस मोबाइल फ़ोन में आईसीओ को हम लोग फाइंड करते हैं। तो आज का हमारा जो टॉपिक होने वाला है IC की पहचान। IC की पहचान। तो आज का हमारा जो टॉपिक होने वाला है कि हमारे पास जो भी मोबाइल फ़ोन आते हैं उस मोबाइल फ़ोन के अंदर हम लोग IC को कैसे पहचानते हैं, यानी IC को पहचानने का तरीका क्या होता है, किस तरीके से बोर्ड में हम IC को पहचानते हैं। तो सबसे पहली बात क्या है, हमारे मोबाइल फ़ोन के सबसे मेन पावरफुल IC होती है, जो मेन IC होती है, जिस IC को हम लोग बोलते हैं CPU IC। तो दोस्तों हम आपको मोबाइल फ़ोन के अंदर जितने भी IC होती हैं एक एक करके हम आपको सारी IC के बारे में बताएंगे ताकि आप इस कॉन्सेप्ट के माध्यम से आप बोर्ड के अंदर सारी IC को पहचान सकते हैं। सबसे पहली बात क्या है, हम लोग जो आपको IC को पहचानने का जो तरीका सिखाते हैं ये कोई कंपनी की तरफ से कोई बात नहीं है कि नहीं भाई ऐसा ही होगा। जैसे अगर मैं आपको बताऊं कि किसी अगर इंसान की बोली जाए कि भाई एक आदमी है, उस अगर आदमी का अगर नॉर्मल हाइट होती है वो छः फुट होती है, तो ऐसा ये कोई बात नहीं कि भाई छः फुट का ही होगा, ये नॉर्मल हाइट बोला जाता है, कुछ कम भी है, कुछ ज़्यादा भी है, कुछ उससे भी ज़्यादा है। अगर ज़्यादा ना होता तो खाली दुनिया में कैसे होता। तो उसी तरीके से कम ज़्यादा तो परिवर्तन होता रहता है, लेकिन अगर बात करी जाती है कि एक्सपीरियंस की, तो हम आपको एक्सपीरियंस शेयर करते हैं कि नहीं भाई ऐसा ही होता है, क्योंकि हमने हज़ारों दसियों हज़ार फ़ोनों में ऐसा एक्सपीरियंस दे रखा है और वही एक्सपीरियंस हम आप लोगों से साझा करते हैं और एक एक करके हम आपको समझाते हैं। तो हम बात करते हैं कि CPU IC को पहचानने का तरीका क्या होता है कि बोर्ड के अंदर जो CPU IC होती है वो CPU IC को मोबाइल फ़ोन के अंदर आप कैसे पहचानेंगे। CPU IC सेट की मेन कंट्रोलिंग IC होती है। CPU IC जो होती है ये हमारे मोबाइल फ़ोन की मेन कंट्रोलिंग IC होती है। इसकी पहचान के लिए पीसीबी में सबसे बिग साइज की होती है। CPU IC, CPU IC set की मेन कंट्रोलिंग IC होती है। इसकी पहचान के लिए पीसीबी में सबसे बिग साइज की होती है। मतलब जो हमारे मोबाइल फ़ोन के अंदर जो पीसीबी होती है, जो प्लेट होती है, वो कैसी होती है, प्लेट में सबसे बड़े साइज की होती है। मतलब मदरबोर्ड में जब आप देखेंगे तो मोस्टली सबसे बड़े साइज की होती है। CPU में Qualcomm, MediaTek, Spreadtrum, Exynos, RDA, M star, ETC लिखा होता है। तो सबसे पहली बात है कि हमने जैसे बात करी कि जो CPU IC होती है ये हमारे मोबाइल फ़ोन की मेन कंट्रोलिंग IC होती है और जितने भी मोबाइल फ़ोन होते हैं सारे मोबाइल फ़ोन में CPU IC पाई जाती है। तो CPU IC की पहचान का तरीका क्या होता है, पीसीबी में सबसे बड़े साइज़ की होती है और इसकी पहचान के लिए <coughs> पीसीबी में सबसे बिग साइज़ की होती है। मोस्टली कैसी होती है, सबसे बड़े साइज़ की होती है। CPU में Qualcomm, MediaTek, SPD, Exynos, RDA, M star, ETC लिखा होता है। मतलब हमारे मोबाइल फ़ोन के अंदर जो CPU IC लगी होती है वो CPU IC में ऐसा लिखा होता है। अगर ऐसा लिखा होता है तो आप लिखे होने को भी पढ़ के आप पहचान सकते हैं कि ये हमारे मोबाइल फ़ोन में CPU IC है। CPU IC को ही हम लोग प्रोसेसर IC बोलते हैं या उसको चिपसेट कहते हैं, किसी भी नाम से उसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो CPU IC mobile phone में सबसे बड़े साइज की होती है। CPU IC ही हमारे मोबाइल फ़ोन की पूरी क्षमता, पूरी क्वालिटी या काम करने का तरीका या मोबाइल फ़ोन में क्या-क्या चीज़ें लगेंगी, वो सारी चीज़ें सेट करती है। जैसे कैसे कोई पूरा टीम होता है ना, तो उस टीम के अंदर क्या होता है, जो कप्तान होता है वो कप्तान ही सेट करता है कि हमारी फील्डिंग कैसे सेट होगी, हमारे टीम में कौन-कौन से लोग रहेंगे, कौन कहाँ पर लगेगा, कौन कब कब बॉलिंग करेगा, पहले स्पिनर आएगा कि फास्टर आएगा। उसी तरीके से क्या रहता है, हमारे पास मोबाइल फ़ोन के अंदर जो प्रोसेसर IC लगी होती है, जैसे मान लिया मेरे पास ये मोबाइल फ़ोन का पीसीबी है, अगर इस मोबाइल फ़ोन के अंदर जो CPU IC लगी होती है, ये मेन चिप IC होती है, मेन मोबाइल फ़ोन का दिमाग होता है। यही मोबाइल फ़ोन को सेट करते हैं कि आपके मोबाइल फ़ोन में कौन सी चीज़ कैसे कैसे काम करेगी। अगर ये CPU लगा है तो इसके लिए कौन सी पावर IC लगेगी, कौन सी चार्जिंग IC लगेगी, कौन सी नेटवर्क IC लगेगी, कौन सी लाइट IC लगेगी, ये सारी बातें जो होती हैं ये तुम्हारा CPU मोबाइल फ़ोन में डिसाइड करता है। तो जितने भी सारे जो रिपेयरिंग करने वाले टेक्नीशियन हैं, अगर वो एडवांस लेवल की रिपेयरिंग करना चाहते हैं तो एडवांस लेवल की रिपेयरिंग करने का मतलब होता है उनको CPU को मास्टर बनना ही पड़ता है। क्यों बनना पड़ता है? अगर CPU को मास्टर नहीं बनेगा तो बेकार है। अगर आपको CPU के बारे में जानकारी नहीं है, CPU कैसे काम करता है, क्या तरीका है, क्या कॉन्सेप्ट है, क्या लॉजिक, अगर ये सारी चीज़ें अगर आपको क्लियर नहीं होती हैं तो आप समझ लीजिए एडवांस फ़ोन का तो मतलब, मतलब ही नहीं बनता। तो CPU ही हमारे मोबाइल फ़ोन का मेन IC होता है। मैं कहता हूँ, जैसे एग्जांपल सी बात कहता हूँ, अगर हमारे पास मोबाइल फ़ोन के अंदर CPU IC लगी हुई है तो उसके अंदर नेटवर्क के लिए फिर तुम्हारी WTR लगी हुई है। अगर तुम्हारे पास मीडियाटेक लगा है तो उसके अंदर फिर तुम्हारा मीडियाटेक की RFIC लगी हुई है। अगर आप ये कहते हैं कि मीडियाटेक का है उसके अंदर WTR IC क्यों नहीं लग सकती, तो ये ऐसा इसीलिए नहीं पॉसिबल हो सकता है क्योंकि CPU ही अपनी सारी चीज़ों को सेट करता है। जैसे आपका जो दिमाग है ना, आपका दिमाग ही सेट करता है कि आपका हाथ कितना मूव करेगा, नहीं करेगा, आपको कैसा करना है, आपको ये करना है कि वो करना है, ये सारी चीज़ें जो होती हैं ये आपका माइंड ही सेट करता है। उसी तरीके से हमारे मोबाइल फ़ोन के अंदर जो CPU होता है वो CPU पूरे मोबाइल फ़ोन में जितनी भी सारी चीज़ें होती हैं सारी चीज़ों को सेट करता है। इसके बारे में डिटेल से मैंने और भी वीडियो मैंने बना रखी है। CPU के बारे में मैंने पूरा अच्छे से समझा रखा है कि आपका मीडियाटेक का CPU है, या SPD का CPU है, RD का CPU है, इसका वर्किंग क्या है, करने का तरीका क्या है, कॉन्सेप्ट क्या है, ये सब चीज़ के बारे में मैंने वीडियो बना रखा है, वो मैं डिस्क्रिप्शन में आपको दे भी दूंगा। आप वीडियो को, ये वीडियो तो देखिए देखिए, इस वीडियो के साथ में डिस्क्रिप्शन का भी वीडियो देखिए, ताकि आपको CPU का जो टॉपिक है, जो मैंने आपको बताया ना, जो कैप्टन और प्लेयर्स वाला जो मैंने आपको फॉर्मूला बताया, वो सारा फॉर्मूला आपको सेट होता है और आपको अच्छे से समझ में भी आएगा। अब हम लोग बोर्ड में चलते हैं कि पीसीबी में इसको कैसे पहचानेंगे कि मतलब हमारे पास कोई भी मोबाइल फ़ोन आता है रिपेयरिंग होने के लिए, तो हम लोग इसको मदरबोर्ड में कैसे पहचानेंगे। तो दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ, <clears throat> जैसे मेरे पास एक मोबाइल फ़ोन का मदरबोर्ड है, अगर इस मदरबोर्ड में अगर आप देखते हैं तो यहाँ पर जैसे क्वालकॉम लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है, क्वालकॉम लिखा है। तो क्वालकॉम से आप समझ सकते हैं कि इसके अंदर जो प्रोसेसर लगा हुआ है वो क्वालकॉम का है। ये देखिए, ये लिखा हुआ है क्वालकॉम, उल्टा लिखा हुआ है। मैं बोर्ड को थोड़ा सा पलटता हूँ ताकि आप इसको अच्छे से देख सकें।
देखो तो ये क्वालिकॉम लिखा है, इसके अंदर लिखा है एम एस एम नवासी सत्रह, तो ये सी पी यू का नंबर है। तो ये मोबाइल फ़ोन के अंदर जो IC लगी है, ये तुम्हारी जो IC लगी है, इसे हम लोग कौन सा बोलते हैं? CPU IC बोलते हैं। क्या बोलते हैं? CPU IC। ये आपके मोबाइल फ़ोन को क्या काम करती है? कंट्रोल करती है, पूरे मोबाइल फ़ोन को चलाती है, पूरे मोबाइल फ़ोन के मेन चीज़ है। इसे क्या बोलते हैं? CPU। इसमें क्वालिकॉम का CPU लगा है। इसी तरीके से हमारे पास जितने भी सारे मोबाइल फ़ोन आते हैं, सारे मोबाइल फ़ोन के अंदर डिफरेंट डिफरेंट टाइप के CPU लगे होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के प्रोसेसर लगे होते हैं। उनको हम आसानी के साथ में हम लोग को आइडेंटिफाई करते हैं और उसको फाइंड करते हैं। तो ये मैंने CPU को पहचानने का तरीका बताया है, तो आप इस चीज़ को समझें। और जो भी चीज़ें जो है मैं आपको ये सब कॉपी में नोट करता हूँ, इसको आप अच्छे से नोट भी करें। मतलब CPU को पहचानने का तरीका क्या है, एक कॉपी बना लें और कॉपी में अच्छे से इन सब चीज़ों को नोट करें, ताकि जब आप नोट करेंगे तभी समझ में आएगा। देखो हमारा सिखाने का और तुम्हारा सीखने का तभी फ़ायदा है जब तुमको समझ में आए, और अगर समझ में नहीं आए इसे बैठे हो तो, तो बेकार है फिर। तो समझो इसको। तो हम लोग बात करते हैं अब CPU के बाद अगले IC के में समझते हैं EMMC IC के बारे में। EMMC IC, EMMC IC, ये IC सेट में सॉफ्टवेयर स्टोर करने का कार्य करती है। ये IC क्या काम करती है? अपने अंदर सॉफ्टवेयर को स्टोर करती है। इसकी पहचान के लिए CPU के पास लंबी सी लगी होती है। EMMC IC यह IC सेट में सॉफ्टवेयर को स्टोर करने का काम करती है। इसकी पहचान के लिए यह CPU के पास में लंबी सी लगी होती है। मतलब जो तुम्हारी जो EMMC IC होती है, EMMC IC को पहचानने का तरीका क्या होता है, यह हमारे मोबाइल फ़ोन में जो CPU IC लगी होती है, इस CPU IC के पास में लंबी सी लगी होती है। EMMC IC में स्कैनडिस्क, किंगस्टन, साइनेक्स, हाइनेक्स, Micron K M O E T C लिखा होता है। मतलब जो हमारे मोबाइल फ़ोन के अंदर जो EMMC IC लगी होती है, तो EMMC IC के अंदर ये IC सेट में सॉफ्टवेयर को स्टोर करने का कार्य करती है। इसकी पहचान के लिए CPU के पास में लंबी सी लगी होती है। मतलब जहाँ पर हमारे मोबाइल फ़ोन के अंदर जो CPU IC लगी होती है, उस CPU IC के पास में कैसी होती है, लंबी सी लगी होती है। लंबी का मतलब होता है आयताकार शेप में लगी होती है। तो जो भी हमारे पास मोबाइल फ़ोन आते हैं तो EMMC IC की पहचान ये होती है कि CPU के पास में लंबी सी लगी होती है और उसमें स्कैनडिस्क है, किंगस्टन है, साइनेक्स है, हाइनेक्स है, ऐसा कुछ लिखा होता है। अगर आप एमएमसी और CPU में का दोनों में कंपैरिजन करते हैं कि EMMC CPU का कंपैरिजन क्या होता है, तो आपके मोबाइल फ़ोन के अंदर का जो बोर्ड होता है उस बोर्ड के अंदर जो सबसे बड़े साइज की चौकोर शेप में लगी होती है उसको हम लोग CPU बोल देते हैं। CPU के पास में जो लंबी सी लगी होती है उसे हम लोग क्या बोल देते हैं, EMMC IC। अगर आप मोबाइल फ़ोन की बात करें तो CPU जो होता है ये हमारे मोबाइल फ़ोन का राजा होता है और ये हमारे मोबाइल फ़ोन के क्या होती है, रानी। तो राजा रानी जब दोनों मिलते हैं तभी कहानी बनती है। तो CPU और एमएमसी दोनों मिल करके ही हमारे पूरे मोबाइल फ़ोन को चलाते हैं। दोनों आपस में कोऑर्डिनेट करके ही पूरे फ़ोन में वर्किंग होती है, पूरे फ़ोन में काम होता है। तो CPU और एमएमसी दोनों मिल करके ही हमारे पूरे मोबाइल फ़ोन को चलाती है। मतलब हमारे मोबाइल फ़ोन में सॉफ्टवेयर तभी आएगा, डिस्प्ले तभी दिखाई देगा, ग्राफिक सब चीज़ें जो होती हैं वो इन दोनों को कोऑर्डिनेट होकर के ही काम करती है। मतलब जो हमारा सॉफ्टवेयर का जो मूवमेंट होता है वो सॉफ्टवेयर का मूवमेंट इन्हीं के बीच में ऐसे ही सॉफ्टवेयर का मूवमेंट हमारा होता है। तो चलिए हम लोग मदरबोर्ड में पहचानते हैं कि EMMC IC को मदरबोर्ड में कैसे पहचाना जाएगा, इसको पहचानने का तरीका क्या है। तो ये देखिए,
इसका बड़ा प्रोसेसर होता है, ठीक है, इसमें आपको देखिए इसमें आपको लगेगा समय लगेगा।
ये जैसे हमारे पास मोबाइल फ़ोन है, इस मोबाइल फ़ोन में जब आप देखेंगे तो ये जो क्वालकॉम लिखा हुआ है तो ये हमारे मोबाइल फ़ोन में CPU है। अगर आप इसमें गौर से थोड़ा सा देखेंगे तो इसमें माइक्रॉन का जैसा लोगो बना हुआ है, तो ये माइक्रॉन लिखा है, तो ये तो हमारे मोबाइल फ़ोन में EMMC IC है। तो ये तुम्हारा भैया क्या हो गया, राजा, और ये रानी। राजा रानी से बच्चों को बहुत जल्द जल्दी समझ में आता है। तो एमएमसी और CPU दोनों मिल करके ही पूरे मोबाइल फ़ोन को चलाते हैं। अब जैसे मैं कोई दूसरा मदरबोर्ड है, इस मदरबोर्ड में भी आपको दिखाता हूँ। चलिए इसको साइड कर देते हैं, हम लोग दूसरे मदरबोर्ड में देखते हैं।
तो वैसे ऐसा देखिए क्या होता है कि वीडियो में उतना ही दिया जाता है, ठीक है, जितना कि ऐसे होता है होता है क्योंकि टॉपिक बड़ा होता है सर, ठीक है, तो वीडियो में पूरा दिया नहीं जाता।
पहले इसको तो हटाएं। देखो हम लोग क्या करेंगे, देखो एक ये IC लगी है, एक ये लगी है।
या तो ऑनलाइन आपको
इसमें अगर आप गौर से देखेंगे तो इसमें क्वालकॉम लिखा है।
हाँ ऑनलाइन है।
तो ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है।
देखो ये दिख रहा है, ये क्वालिकॉम लिखा है, तो इसका मतलब होता है ये मोबाइल फ़ोन को CPU IC है।
सर ले लेते हैं।
ये देखिए इसमें साइनेक्स लिखा है, तो साइनेक्स का मतलब क्या है, एमएमसी, एमएमसी और ये CPU.
दोनों पैर नहीं है, एक ही से काम करना है ठीक है, वो आँखों की मदद से चलते हैं सर।
तो ये मोबाइल फ़ोन में CPU IC लगी है, इसमें क्वालिकॉम लिखा है, इसमें साइनेक्स लिखा है, ये मोबाइल फ़ोन में EMMC IC लगी है। तो CPU और EMMC, CPU EMMC मिलकर के ही हमारे पूरे फ़ोन को चलाते हैं। तो चलिए हम दोस्तों चलते हैं हम अपनी अगली IC की तरफ।
सॉफ्टवेयर आईसी
तो ये IC के बारे में मैंने आपको बताया,
मोस्टली एडवांस होगा, स्टेप होगा,
हमने कौन सी IC के बारे में समझा, EMMC IC के बारे में। तो चलिए अब हमारी अगली IC आती है जिसको हम लोग बोलते हैं power IC.
पैंतालीस रुपये समझ है। जी हाँ, ठीक है, वो बच्चे के माइंड पे डिपेंड करता है, कोई कोई बच्चा एक एक महीने में तीस दिन में सीख जाता है, कोई बच्चा पैंतीस दिन में सीखता है, ठीक है, जो बहुत ही होशियार बच्चे होते हैं उनका चालीस से
Power IC, power IC जितने भी हमारे पास मोबाइल फ़ोन होते हैं सारे मोबाइल फ़ोन में पावर IC लगी होती है। ऐसा कोई मोबाइल फ़ोन नहीं बना जिस मोबाइल फ़ोन में पावर IC ना हो।
ट्रेनिंग चल रही है, ठीक है, ऑनलाइन चल रहा है सर आपका।
पावर IC सेट में
ऑनलाइन ले सकते हैं सर, कोई दिक्कत नहीं है।
सप्लाई देने का कार्य करती है।
इसलिए मैं रजिस्ट्रेशन आपको करा रहा हूँ, आप ज्वाइन हो जाएँगे सर। नहीं तो
तो पावर IC सेट में हमारे मोबाइल फ़ोन में सप्लाई देने का काम करती है।
के लिए नहीं है, ये पूरा सॉफ्टवेयर सीखना है।
इसकी पहचान के लिए
ठीक है, तो यू एम टी प्रो तो होगा सर जी पाँच हज़ार रुपये होगा आपका।
तो पावर IC सेट में सप्लाई देने का काम करती है। इसकी पहचान के लिए
सॉफ्टवेयर की पूरी ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो वही आप ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है सर।
इसके
पूरी ट्रेनिंग आपकी दस हज़ार रुपये की होगी। ठीक है, अगर आप केवल U M T pro U M T old तो इसके आपका पाँच हज़ार रुपये लगेंगे।
पास में
आप अपना ज्वाइन करवा लीजिए और से आपकी क्लास चालू हो जाएगी साल भर के बाद।
आरटीसी क्रिस्टल लगा होता है
जी सर, दो घंटे रहेगा सर।
या
जी हाँ।
कॉइल कैपेसिटर
बिल्कुल बिल्कुल सर, एनी person और आप किसी भी कवर कर सकते हैं सर, कोई दिक्कत नहीं है।
लगे होते हैं। मतलब हमारे पास जो मोबाइल फ़ोन आता है, जो पावर IC को पहचानने का तरीका क्या होता है, पावर IC सेट में सप्लाई देने का काम करती है। इसकी पहचान के लिए इसके पास में RTC crystal real time clock जो ब्लैक कलर का ऐसा सिलेंडर जैसा लंबा सा होता है वो लगा होता है, या इसके पास में कॉइल कैपेसिटर लगे होते हैं। पावर IC को पीएम POWER IC को पीएम भी कहते हैं। पीएम का मतलब होता है पावर मैनेजमेंट। तो POWER IC को तुम पीएम नाम से भी हम लोग बुलाते हैं। जैसे मान लिया हमारे पास ये मोबाइल फ़ोन है, इस मोबाइल फ़ोन में ये मान लिया तुम्हारी POWER IC लगी हुई है, तो POWER IC के बारे में बहुत सारी मोटी मोटी बूस्ट कॉइल लगी होंगी, बक कॉइल लगी होंगी और ब्राउन कलर के बहुत सारे मोटे मोटे कैपेसिटर लगे होते हैं। तो ये जो कंपोनेंट लगे होते हैं, ये कंपोनेंट इसीलिए लगे होते हैं ताकि हमारी सप्लाइयों को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं और ट्रांसफ़र करते हैं। POWER IC का एक ही काम होता है कि अपने पास करंट ले लेता है, 3.7 करंट ले लिया, फिर अपने पास से बहुत सारे कई सारे मल्टीपल अलग-अलग वोल्टेज को ये क्या काम करती है, आउटपुट करती है। जैसे 1.8 voltage, 2.8 voltage, 3.1 voltage, 2.9 voltage, 2.6 voltage, 3.1 voltage, 1.7 voltage, 1.6 voltage, 1.1 voltage, 1.2 voltage, 1.8 voltage. तो ये POWER IC क्या काम करती है कि अपने अंदर 3.7 वोल्टेज को ले लेती है और कई सारे मल्टीपल वोल्टेज को क्या काम करती है, डिस्ट्रीब्यूट करती है, सप्लाई देने का काम करती है। अब ये बाकी सारे जो होते हैं ये किसी अलग-अलग सेक्शन को चालू करते हैं, जैसे कोई CPU को चालू कर रहा है, कोई एमएमसी को चालू कर रहा है, कोई ऑन ऑफ स्विच को चालू कर रहा है, कोई डब्ल्यूटीआर को चालू कर रहा है, कोई स्पीकर रिंगर के लिए वोल्टेज दे रहा है, कोई वाईफाई के लिए वोल्टेज दे रहा है। इस तरीके से कई सारे अलग-अलग वोल्टेज हमारे आउटपुट होते हैं और हमारे बाकी अदर सेक्शन जो होते हैं, हमारे अदर सेक्शन एक्टिव होते हैं। तो एक्टिव कभी होंगे जब तुम्हारी POWER IC एक्टिव होगी। अब POWER IC कब एक्टिव होगी, जब उसको इनपुट मिलेगा तब वो बाकी सारी सप्लाइयों को ट्रांसफ़र करती है। तो चलिए हम लोग चलते हैं कि POWER IC को बोर्ड में कैसे पहचानते हैं, बोर्ड में पहचानने का तरीका क्या है। देखिए जैसे हमारे पास मोबाइल फ़ोन है, इस मोबाइल फ़ोन में जब हम लोग POWER IC को पहचानेंगे तो ये जैसे बोर्ड को मैंने सामने आपको रखा, देखिए मैं साफ कर देता हूँ ताकि आप लोगों को वहाँ से बिल्कुल अच्छे से दिखाई दे। देखिए हम लोगों ने आपको सिखाने के लिए इतने सारे संसाधन लगा रखे हैं ताकि हम आप लोग को अच्छी तरीके से समझा सकें, सिखा सकें। लेकिन इन संसाधन का अगर आपको फ़ायदा मिल रहा है तो आप भी हमारे फ़ायदा ज़रूर करें कि आप वीडियो को शेयर ज़रूर करें ताकि आपको अलावा और भी जो ऐसे लोग हैं उनको ऐसी वीडियो मिल सकें। तो ये हमारी जो IC होती है, इसमें देखिए, इसमें लिखा है क्वालकॉम। तो क्वालकॉम देखते ही आप समझ गए भैया इसके अंदर क्वालकॉम का CPU लगा है। इसके अंदर पीएम लिखा है, तो पीएम का मतलब होता है power management, PM IC, PM का मतलब POWER IC। अब POWER IC के पास में देखेंगे, ये देखो एक ये कॉइल, दूसरी कॉइल, तीसरी कॉइल, चौथी कॉइल, पांचवी कॉइल, छठवीं कॉइल, कैपेसिटर, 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 इधर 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 इधर, बहुत सारे मल्टीपल वोल्टेज आउटपुट निकलते हैं। ये मल्टीपल वोल्टेज ही हमारे मोबाइल फ़ोन को क्या करते हैं, चलाते हैं, या बाकी जो और सेक्शन होते हैं उन सेक्शन को क्या करते हैं, ऑन करते हैं। मैं आपको और दिखाता हूँ।
जैसे ये दूसरा बोर्ड हमने रखा, इसमें भी देखेंगे तो इसमें भी पीएम लिखा हुआ है। तो ये पावर IC है। इसका काम क्या है, वोल्टेज अपने अंदर ले लिया 3.7 वोल्टेज, इससे निकाला, इससे निकाला, इससे इधर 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 इधर, बहुत सारे अलग अलग वोल्टेज क्या काम करते हैं, आउटपुट करते हैं। तो ये जो पावर IC का काम होता है, एक जगह से वोल्टेज ले करके बाकी सब जगह वोल्टेज को क्या काम कर देती है, डिस्ट्रीब्यूट कर देती है। तो पावर IC का काम होता है 3.7 वोल्टेज लेकर के कई सारे वोल्टेज को डिस्ट्रीब्यूट को आउटपुट करना, जिससे हमारे जो बाकी और सेक्शन होते हैं, बाकी सेक्शन हमारे एक्टिव हो सके हों। तो दोस्तों आज की वीडियो में मैंने आपको बताया कि किस तरीके से हमारे पास जो मोबाइल फ़ोन आते हैं उस मोबाइल फ़ोन के अंदर हम लोग आईसीयू को पहचानते हैं या आईसीयू को पहचानने का तरीका क्या है। ये ए से लेकर जेड तक मैंने आपको आज आपको वीडियो दिया हुआ है। हमने आज की वीडियो में मैंने सीखा हुआ है कि हमारे पास जो भी मोबाइल फ़ोन आते हैं उस मोबाइल फ़ोन के अंदर आईसीयू को पहचानने का तरीका क्या होता है, किस तरीके से हमारे पास जो भी मोबाइल फ़ोन आते हैं उस मोबाइल फ़ोन के अंदर हम लोग आईसीयू को बहुत आसान तरीके से पहचान सकते हैं। तो आज की वीडियो में मैंने आपको सिखाया हुआ है कि हमारे मोबाइल फ़ोन के अंदर CPU को कैसे पहचाना जाता है, पावर IC कैसे पहचाना जाता है, EMMC IC को कैसे पहचाना जाता है। तो तीन IC के बारे में मैंने आपको बताया है पूरे डिटेल से। इनके बारे में और भी डिटेल में वीडियो पड़ा है कि ये IC कहाँ पर लगती है, कहाँ पर यूज होती है, कैसे काम करती है, वो मैंने डिस्क्रिप्शन में वीडियो दिया हुआ है। आप उन वीडियो को भी वॉच करें ताकि इनके साथ साथ जब उनको भी सीखेंगे तो आपके लिए बड़ा हेल्पफुल रहेगा। क्योंकि अगर मैं एक साथ पूरा वीडियो बना करके डाल दूंगा तो वो समझ में भी नहीं आएगा और हम आपको टॉपिक को अच्छे से क्लियर भी नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए हम टॉपिक को थोड़े थोड़े टुकड़ों में आपको समझाते हैं ताकि हम आपको डिटेल में समझा सकें। ऐसा नहीं कि हमने कोई, हमारा काम ये नहीं है कि भाई हमने कोई बता दिया, समझा दिया, सिखा दिया, आपको आया नहीं आया, इस बात से कोई मतलब नहीं। हमारा सिर्फ इसी बात से मतलब है कि आपको समझ में आना चाहिए। अगर आपको समझ में आता है तभी तो हमारा सिखाने का फ़ायदा है, नहीं तो हमारा सिखाने का क्या फ़ायदा। तो जाहिर सी बात है आपको समझ में आए। अगर आपको इन सब चीज़ों के बारे में आपको समझ में आ रहा है तो नीचे कमेंट ज़रूर करें और वीडियो में मैसेज करें कि सर हमको ये सारी चीज़ समझ में आ रही है, और वीडियो को शेयर भी करें। तो आज दोस्तों मैंने आपको IC के बारे में बताया कि हमारे मोबाइल फ़ोन में power IC, CPU IC, MMC IC, इन IC को कैसे पहचाना जाता है या इन IC को पहचानने का तरीका क्या होता है। तो इन सब चीज़ों के बारे में मैंने आपको वीडियो दिया हुआ है। या जो ऐसे स्टूडेंट हैं, जो फ्रेशर स्टूडेंट हैं, जो लोग दुकान पे आज अपना मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग का काम कर रहे हैं, अगर उनको इन सब चीज़ों से परेशानी आती है तो मुझे लगता है कि इन सब चीज़ों से उनको ज़रूर मुक्ति मिलेगी और उन सब चीज़ों के बारे में सीख करके एक अच्छी तरीके से खड़े हो सकेंगे और एक बेहतर टेक्नीशियन के रूप में अच्छी तरीके से काम कर सकेंगे, ताकि उनको लाइफ में कोई प्रॉब्लम का भी कोई दिक्कत ना आए। हमारा लाइफ का सिर्फ एक ही मिशन है कि आप अच्छे तरीके से सीख जाओ, सफलतापूर्वक काम करो, आपको कोई प्रॉब्लम कोई दिक्कत ना आए। तो आज की वीडियो में इतना ही। इन सब चीज़ों को अच्छे से समझें, वीडियो को शेयर जरूर करें।
और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आज हमारे पास एक स्टूडेंट हैं निहाल जी, जो औरैया के रहने वाले हैं। उनके बारे में मैं आपको थोड़ा सा बताना चाहता हूँ, क्योंकि हम आपको इस वीडियो के साथ साथ जो हम आपको बताते हैं, लेकिन अपने उन लोगों को भी आपको बताते हैं जो लोग हमारे पास mobile phone repairing training centre को ज्वाइन भी कर रहे हैं। और दूसरी बात क्या है कि उनके पीछे एक बड़ा मॉरल उद्देश्य होता है कि उन्होंने ट्रेनिंग सेंटर को क्यों ज्वाइन किया, ये ट्रेनिंग सेंटर को ज्वाइन करने का उन्होंने प्रेफर कैसे किया कि मुझे E-Tech से ही मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग का काम सीखना चाहिए, मुझे कानपुर से ही मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग का काम सीखना चाहिए, मुझे RAGHVENDRA SIR से ही मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग का काम सीखना चाहिए। उन्होंने ऐसा क्यों डिसाइड किया है, ऐसा क्यों सोचा, मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से थोड़ा सा आपको बताना चाहता हूँ, समझाना चाहता हूँ। निहाल जी हैं, ये इससे पहले बाहर जॉब करते थे और दिल्ली में जॉब करते थे। दिल्ली में जॉब करते करते उनको काफ़ी साल हो गया, काफ़ी समय हो गया। जब काफ़ी समय से जॉब करते करते उनको लाइफ में ये परेशानी आ रही थी कि सर मैं कम से कम देखा जाए तो मैं छः सात साल से नौकरी कर रहा था। छः सात साल से नौकरी करने के मेरी मम्मी है, वो भी स्कूल में जा कर के पढ़ाती हैं, प्राइवेट टीचिंग करती हैं, और मैं इतने साल नौकरी करते करते हो गया, लेकिन हमको कोई विजन ही नहीं मिल पा रहा था। पंद्रह हज़ार, अठारह हज़ार, बीस हज़ार रुपये हमको वहाँ पर मिलते थे। उसके बाद हमारा आना जाना, और मेरे फादर हैं वो रोडवेज में ड्राइवर है और उसमें आते जाते हैं, रोडवेज को देखते हैं। तो उन्होंने बोला कि मेरे एक भैया हैं वो भी नौकरी करते हैं, तो उन्होंने हमसे बोला कि यार बेटा तुम इतने साल, सात साल हो गए बाहर काम करते करते, अभी तुम्हारी शादी भी करनी है, बहुत सारी चीज़ें हैं, अब तुम अपना घर ही आ जाओ, कुछ अपना यहीं पर काम कर लो छोटा मोटा, ताकि आप कुछ कर सको। तो कह रहे हैं कि सर मुझे छः सात साल हो गए नौकरी करते, मैं अपने मस्ती में ऐसे ही नौकरी करता रहा, लेकिन बाद में मैं आपकी वीडियो मुझे मिली, मुझे लगा कि भाई लाइफ में क्या करना चाहिए, या संदीप महेश्वरी की वीडियो आपने सर डाली हुई है, तो उसके माध्यम से सर मुझे वीडियो मिला। तो वीडियो के माध्यम से जब मैंने देखा तो आपके पढ़ाने का तरीका, समझाने का तरीका, सिखाने का तरीका मुझे अच्छे से समझ में आया। तो मैंने सोचा चलो क्यों ना ट्रेनिंग सेंटर को ज्वाइन करता हूँ। तो वो वीडियो मैंने तो देखी देखी, लेकिन मेरे देखने के साथ साथ वो वीडियो को मैंने मम्मी को भी व्हाट्सएप में ट्रांसफ़र करी। मेरी मम्मी पढ़ाने जाती हैं तो सर आपको पढ़ाने का तरीका जब उन्होंने देखा, कम से कम सर मैंने तो एक महीने वीडियो आपको देखते देखते हो गया, लेकिन जो मेरी मम्मी है ना, उन्होंने कम से कम आठ दस दिन पंद्रह दिन हो गए आपको वीडियो देखते देखते। जो भी वीडियो आपकी आती है वो देखती हैं और मुझे फ़ोन करती थी कि देखो सर का कोई वीडियो आया, देखो ज़रा तुमको समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो सर मुझे तो समझ में आता आता था, लेकिन मम्मी को भी बड़ा अच्छा लगा, तो उन्होंने सर आपको फ़ोन किया। अब मैं ये भी बात कहना चाहता हूँ, उनको मैं, उनसे मेरी संडे से बात हुई, संडे को कम से कम तीस चालीस मिनट पैंतीस मिनट मेरी उनसे बात हुई। उन्होंने हमसे सब चीज़ों के बारे में समझा, सब चीज़ों के बारे में पूछा, एक एक करके मैंने डिटेल में उनको बताया, समझाया। उन्होंने अपने बच्चों को समझ लीजिए कि कह रहे हैं कि सर मैं आपकी वीडियो को काफ़ी दिन से देख रही हूँ और मैं बच्चे को भी बोला है कि तुम आ जाओ, सर से जाकर के काम सीख लो, अपना यहीं काम डालो, बाद में तुमको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। तो उन्होंने समझ लो उसकी नौकरी छुड़वाई, नौकरी छुड़ने के बाद घर बुलाया, घर बुलाने के बाद आज मेरे पास ट्रेनिंग सेंटर के पास भेजा और हमको बोला कि सर आप इसको अच्छे से सिखा दीजिए, हम यहीं लाख पचास हज़ार रुपये लगा करके हम इसको अपना बिजनेस कराना चाहते हैं।
तो इससे हमको ये बात कैलकुलेशन निकल करके आती है, ये बात हमको समझ में आती है कि सर अगर हम प्राइवेट सेक्टर में अगर नौकरी करते थे, मैंने सर उनके मम्मी के सामने मैंने उस बच्चे के साथ में पूछा फ़ोन से कि तुमको बेटा अगर सात साल नौकरी करते करते हो गया तो तुमने अपने लाइफ में कितना पैसा अपने पास इकट्ठा किया? तो उसने बोला कि सर इकट्ठा करने के बाद छोड़ो, सात साल में अगर तुमने काम किया तो तीन चार लाख तो कमाई होगा। तो वो कह रहा है कि सर तीन चार लाख तो छोड़ो, मैं एक लाख रुपए भी नहीं इकट्ठा कर पाया, क्योंकि जितने मिलते थे सब खा पी करके वहीं ख़त्म हो जाते थे। बस मैं करता रहा और बाद में फिर मुझे लगा कि चलो अपना ही काम कर लें, क्योंकि फिर भैया हैं, पापा हैं, सब लोगों ने फिर हमको समझाया। तो आज हम अपना ही काम करने जा रहे हैं और मम्मी का मेरा बड़ा अच्छा सपोर्ट है, मम्मी ने मुझे सपोर्ट किया है। और मैं भी कहना चाहता हूँ ऐसी मदर के लिए, ऐसे फादर के लिए जो अपने बच्चों के फ्यूचर के लिए इतना बोलते हैं, क्योंकि हमारे बच्चों का फ्यूचर ज़िंदगी में तब नहीं ख़त्म हो जाता कि आपने उसको हाई स्कूल पास करा दिया, आपने उसको इंटर पास करा दिया, आपने उसको हाई स्कूल एक दो कक्षा से लेकर के आप पढ़ा रहे हो, आपका यही फ्यूचर नहीं उसको ख़त्म हो जाता, आपकी जिम्मेदारी यही नहीं ख़त्म हो जाती है। आपकी जिम्मेदारी ज़िंदगी में तब ख़त्म होती है जब आपका बच्चा सफल हो जाता है, एक सक्सेसफुली रास्ते की तरफ चलता है और अच्छी तरीके से अपने ज़िंदगी को यापन करता है, तभी आपको समझ में आता है कि तभी आप वाकई में फ्री होते हो। वरना एक पेरेंट्स को ज़िंदगी में तब तक टेंशन बनी रहती है कि शादी, बच्चे की शादी होने के बाद भी टेंशन बनी रहती है। क्यों बनी रहती है? क्योंकि जिम्मेदारी जो होती है ना वो पेरेंट्स के ऊपर होती है, अपने परिवार की, अपने घर की, अपने लोगों की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। तो उस रिस्पॉन्सिबिलिटी को निभाते हुए उनकी मम्मी से मेरी बात हुई और आज उन्होंने ट्रेनिंग सेंटर को ज्वाइन किया। मैं उनके लिए बड़ा बेस्ट ऑफ लक कहना चाहता हूं कि वो हमारे यहाँ से आए हैं, अच्छे तरीके से सीख करके जाएंगे। और आप लोगों के लिए भी मैं प्रॉमिस करना चाहता हूं कि अगर आप लोग मेरे पास आएंगे तो यहाँ पर बिल्कुल बेसिक लेवल से लेकर एडवांस लेवल तक की कंप्लीट ट्रेनिंग सीख करके ही जाएंगे। पूरा हार्डवेयर है, पूरा सॉफ्टवेयर है, एडवांस लेवल तक की आप कंप्लीट सीख कर जाएंगे। हमारा काम आपको सिखाना नहीं है कि सिखा दिया कोर्स खत्म हो गया। हमारा काम है सर आपको स्टैंड करना, आपको बिजनेस के लिए खड़ा करना, आपको तैयार करना, ताकि आप दो पैसे के लिए स्टैंड हो जाएं और किसी के सामने मोहताज ज़िंदगी में न रहें। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो को शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो में बने रहने के लिए थैंक यू दोस्तों।
Yeah.